आज और आज मैं कुछ स्पेशल चीज भी आप सभी के लिए लेकर आई हूँ बहुत सारी इंग्लिश वीडियोज हैं अलग अलग लेंग्विज में हैं स्पैनिश हैं बहुत सारी वीडियोज अविलेबल हैं लेकिन जो डिटेल्स के साथ हिंदी में आप लगों को वीडियो चाहिए वो योट्योब पर कहीं पर भी नहीं है मैंने भी सर्च किया मैंने भी ढूंडा लेकिन मुझे नहीं मिला और वो शेप्स भी हैं जो ये वर्क करने के बाद आई है तो चलिए हैं जादा बाते नहीं करते हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं लेकिन वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको ये कहना चाहूंगी कि वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजेगा चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को फ्रेस कर लीजिएगा और साथ ही साथ बहुत सारा शेयर भी कीजिएगा ना ही ब्रश उठानी है ना ही कोई शेडिंग करनी है बट है क्या करना है पूरी वीडियो में देखेगा और हाँ फ्रेंड्स ध्यान से देखेगा और ये है पार्ट वन पूरी साधी बनाएंगे हम इस टेकनीक से और पार्ट टू जल गिया आप सभी को मिलेगा पार्ट वन को देखेगा अधरवाइस वीडियो बहुत लंबी हो जाती इसलिए मैंने इसको तो पार्ट में लखा है तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ जो फ्रेंद्स ये है साधी और मैं इस पर प्रिंकल कर रहे हूं हमारी स्प्रे से बाटल से पानी अच्छे से पानी स्प्रिंग Πज़ आपको दिख रहा होगा इस अच्छ से विल дня पा कि वह आपको बिल्कुल गीला कर दे और बिल्कुल ही जो है तपकता रहे ऐसा भी नहीं करना है मतलब इतना लगाना है कि वह अपन साड़ी पर ही रहे इस तरह से अच्छे से पूरे पोर्शन को जितने भी पोर्शन में आपको ये ट्रिक जो है करनी है आप उसको अच्छे से गीला कर लीजिए उसके बाद लीजिएगा एक पैलेट और पैलेट में हम निकालेंगे कलर मैं तर्कोईस ब्लू कलर यूज कर रही हूं देखे तर्क किसी कलर के फैबरिक पर करना चाहते हैं तो ये कलर लीजिएगा और ये ले रही हूं मैं हमारी स्पांज ब्रश और उसको पानी में हमने डिप किया है अच्छे से मतलब उसको नहीं चोड़ेंगे नहीं उसको पानी में ही रखेंगे और उसके बाद देखे जो लाइट शे से कीजिएगा अब आप कहेंगे डाई ही क्यों कराई थी अगर आपको इस तरह से कलर करना है तो अरे रुकिए जनाब अभी हमें बहुत कुछ करना है इस में तो इस तरह से जो है लाइट ग्रीण हमने किया है और आपकर रहे हैं डार्क ग्रीन कलर ॉर फ्रेंट्स यह जो भी जो है न उसी की family का color लीजेगा जैसे yellow है तो आप red, orange और maroon color लीजेगा अब last but not the least जितना भी portion हमारा गीला बचा है वहाँ पर हम करेंगे turquoise blue color यानि कि थोड़े area में मैंने किया है light green उसके बाद थोड़े से ज़्यादा area में dark green और बाकी जितना भी बचा हुआ area है वहा करने के बाद जो है हमारा अगला process जो है वह सबसे ज़्यादा important है और color को अच्छे से कीजिए का friends क्योंकि बिल्कुल भी ना light नहीं रहना चाहिए कि आपका color जो है dry होने के बाद वह light light फीका फीका सा वह लगता है और जो बीच में यह जो lines दिख रही है ना इनको अच्छ टुकडे मैंने थोड़े छोटे थोड़े हैं कुछ बड़े हैं और मैं किस तरह से यहां place कर रही हूँ आप देखेगा थोड़े थोड़े gap पर मैं जो है इनको एक circle की shape में रख रही हूँ और यह जो है एक जो है हम shape बना रहे हैं मैंने आपको regular table salt से तो work करना पहले भी सि हिंधा नमक होता है ipsum salt वो है और इस तरह से जो है chunks जो हमारे salt के हैं मोटा salt अप लीजेगा और उसको तोड़ लीजेगा इसी तरह से मैं अलग-अलग जगा पर इसी shape और pattern में जो है यह place कर रही हूँ और इसको जो हम इसी तरह से place करेंगे कि हमें एक जैसी शेप मिल जैसे ना कपड़ा थोड़ा सा heavy हो जाता है तो बीच में से लटक जाता है तो हमारे जो salt particles है ना वो नीचे गिरने लगते हैं तो वह चीज को आप manage कर लीजेगा अब यह ले रही हूँ मैं table salt अब है हमारा जो है main shape देने का काम वो कैसे देनी है अब आप देखिए जहां हम ने lines दी है ना colors का जहां दो color joint हो रहे हैं वहां मैंने simply line में जिस तरह से हम रंगोली बनाते हैं उस तरह से डाला है और एक flour के pattern में इन मोटे जो salt के टुकड़े हैं जो chunks हैं इनके जो पास-पास में flour petal की shape में मैं जो है यह रख रही हूं कर रही हूं salt और थोड़ा सा salt मैं पूरे fabric पर ऐसे ही विखरा दूगी और अगर आपका dry होने लगे ना friends salt रखने से पहले अगर fabric आपका dry होने लगे weather जदा hot है या fan चल रहा है तो तो आप ना उसको as it is shape में salt को रहने दीजिए लेकिन उस पर ना हलका हलका पानी spray कर दीजिए ताकि वो गीला हो जाए और य इनको मैं ऐसे दूर दूर रख रही हूँ अब आप सोचेंगे इससे होगा क्या तो आपने बिल्कुल table salt का जो result देखा था ना ये उससे बहुत different है बहुत अलग है silk पर जो है ये चीज यूज करते हैं देखे मैंने पूरे जो जितने portion में लगाया है मैंने पानी वहां रख दिया और गीला आपको दिख रहा होगा क्योंकि इसमें जो है चमक है वो पानी की चमक आ रही है अब हम वेट करते हैं result का लगभग 15 से 20 मिनट आपके जो है इसके result आने में लग जाएगा तो ये है middle part हलकी हलकी shapes यहां आनी शुरू हो गई है friends आपको दिख रहा होगा और अभी हम इसको नहीं अटाएंगे लेकिन आप देखेगा ये हमारा जो है after 20 मिनट जो है result ये result आया है और यहीं तक मुझे चाहिए था अगर इससे भी जाद आपको जल्दी आप उठा लेजिए मुझे ऐसा ही cloudy effect चाहिए था तो मैंने इतनी देर रखा है और उसके बाद अभी गीला ही है मेरा fabric और मैं उस पर से सारा salt जो है वो हटा रही हूँ और इस तरह से बिल्कुल clear कर देंगे और ये है हमारा result तो आप लोगों को कैसा लगा ये result आज कुछ अलग है कुछ different है और कुछ easy है आप इसको जरूर बनाईएगा दुपट्टा बनाईएगा या आप इससे कुछ भी बनाईएगा बहुत खूबसूरत लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा जरूर की आज की वीडियो आपको कैसी लगी चैनल पर नए है सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो को जादर से जादर शेयर किये basic salt effect की जो में वीडियो देखना चाहते हैं तो लिप साइड में क्लिक कीजि